हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Gajarkahalwa. उसके लिए हमें चाहिए चॉप्ड आलमंड, 250 ग्राम शक्कर, एक ग्लास दूध, 100 ग्राम घी और 2 किलो गाजर। अब सबसे पहले कढ़ाई में घी रखेंगे और उसको गर्म होने देंगे। फिर उसमें हम ऐड करेंगे गाजर। अब मीडियम फ्लेम पर हम इसको कंटिन्यूसली मिक्स करेंगे। 15 से 20 मिनट तक हम इसको अच्छे से थोड़ी-थोड़ी देर में हिलाते रहेंगे और जैसे-जैसे हमारी गाजर पकती जाएगी इसका कलर थोड़ा सा चेंज होता जाएगा। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हम इसको कंटिन्यू पलटाएँगे। अब देखिए जैसे जैसे पकती जा रही है इसके कलर में थोड़ा-थोड़ा चेंज होता जा रहा है। अब 20 मिनट के बाद हम इसमें हम दूध ऐड करेंगे और इसको 2 से 3 मिनट तक अच्छे से हिलाएँगे। अब देखिए हमने 2 से 3 मिनट के लिए इसको अच्छे से हिला लिया है। आप चाहें तो इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर भी बना सकते हैं। अब हम लास्ट में ऐड करेंगे इसके अंदर शुगर और इसको अच्छे से मिक्स होने देंगे। फ्रेंड्स ध्यान रखिए कि हमारा हलवा तेज़ आंच पर ना बने। अब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और लास्ट में फ्रेंड्स हम इसके अंदर ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। हमने इसमें आलमंड लिया है, आप चाहें तो अलग-अलग ड्राई फ्रूट्स भी इसके अंदर ले सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम, हम फ्लेम को ऑफ करेंगे और देखिए हमारा Gajarkahalwa बिल्कुल तैयार है। Thank you for watching.